हेलो एप्रीवन नमस्ते तो कैसे आप लोग आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे मैं भी अच्छी हूँ तो आप लोगों में से बहुत से लोगों का कमेंट आया था कि मैं इमको ऐसा ट्रिक बताईए जिससे हम लोग अपने घरों के जीमुर को भगा सकें तो दोस्त जब ये कपड़ों के अंदर या किचन में या घर के हर कोने में चले आते तो वहां से बहुत ज़्यादा बदबू आने लगता है तो आप लोगों ने कभी केर किया होगा कि कपड़े आप लोग बरसास के सिजन में रखे रहते हैं रोग बदबू करने लगता है तो इनी आप लोगों को मिलने वाला है तो वीडियो ज़दा लॉग नहीं होगा वीडियो को बिना skip की होगे देखिए बहुत अच्छा information मिलने वाला है तो सबसे पहले एक container ले लेंगे कुछ लेसुन की कलिया ले लेंगे एक greater ले लेंगे लेसुन की कलियों को हमें great कर लेना है तो लेसुन की जो खुसबू होता है वो जीमूर के लिए बहुत ही खतरनाक होता है अब यहें पर नौरतना तेल ले लेंगे आप लोग चाहे तो इनके जहां green वाला भी ले सकते हैं करीबन देड़ चमच हम तेल को ले लेंगे तो दोस्तों हमने जो चीजे को लिया है वो हमारे घरों में बहुत ही आसानी से मिल जाता है हमने कोई बारी चीज का इस्तमान नहीं किया है अब यही पर हम करीबन एक चमच डेड़ लेंगे फिर इनको हम दो मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि लेसुन और सारी चीजे आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए दो मिनट पूरे हो चुके हैं और इसकी जो इसमेल आ रही है काफी स्ट्रोंग आ रही है अब यही पर हम कॉटन ले लेंगे तो यहाँ पर जो हमने कॉटन लिया है वो ब्लैक वाला है आप लोग चाहें तो वाइट वाला भी ले सकते हैं अगर दोनों ना है तो आप लोग इसके जहां पेवर सूती का कपड़ा भी ले सकते हैं इसके बाद फिर कॉटन के छोटे छोटे टुकड़े को अलग कर लेना है और बने मिस्रण में इसको हमें घोल लेना है तो घोलने क्या जरूरत है यह सोक लेंगे जैसे कि आप लोग वीडियों देख पा रहे हैं इनको हमें लपेट लेना है तो इसी तरह से हमको जितनी जरूरत है उतने पीसेश बना लेना है तो देखिए सारे पीसेश बनके तयार हो चुके हैं अब इसे आप लोग कब रखें इसका रखने का सही तरीका क्या है तो आप लोग इसे किसी भी समय रख सकते हैं और जहां पर लगे ये जिमूर लगते हैं वहाँ पर एक कॉटन का टुकडा रख दीजिए देखिए दो मिनट भी नहीं दो मिनट क्या एक मिनट भी नहीं लगेगा आप के हाँ से घरों से जिमूर गायब हो जाएंगे और जहिंूर को भगाना बहुत जरूरी होता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा खतरनाक होते हैं तो मेरी वीडियो आप लोगों को कैसे लगी आप लोग हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और आप लोग कहां से देख रहे हैं मुझे किस सहर से किस गाओं से ये भी बताईएगा ताकि आप लोग को हम धन्यवाद दे सके मिल से अगले वीडियो में तब तक के लिए बाब बाई